नमस्कार दोस्तों, क्यों और कहां पर अमेरिकी F-35 जेट की टक्कर रशिया के su35 fighter jets के साथ हो रही है, जिस कारण टेंशन इतनी बढ़ गई है कि एक बड़ी लड़ाई का रूप ले सकती है। किस किस ड्रोन, जासूसी जेट और यहां तक कि फाइटर जेट्स को रशियन जेट्स ने पिछले दिनों परेशान किया है, ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या एक और नई लड़ाई शुरू होने वाली है? ऐसा अंदेशा इसलिए जताया जा रहा है क्योंकि दुनिया की दो बड़ी सुपर पावर अमेरिका और रशिया के top of the line fighter jets अब रेगुलरली आपस में उलझने लगे हैं। एक छोटी सी गलती एक बड़े उकसावे की तरफ धकेल सकती है। यह सब कुछ हो रहा है सीरिया की एयर स्पेस में। पिछले वीक की बात करें तो सीरिया में रशिया का एक Super Flanker यानी कि su35 व fighter cum bomber jet su34 अपनी रूटीन उड़ान पर थे, तभी उनके ऑनबोर्ड एवियोनिक्स ने F-35 की रडार वेव को डिटेक्ट किया। दो अमेरिकी F-35 jets इन रशियन फाइटर जेट्स को ट्रैक कर रहे थे। रशियन स्टेट मीडिया के अनुसार इन फाइटर जेट्स में बेहद advanced Khibiny electronic countermeasure system के विंग टिप पोड्स लगे हुए थे। जैसे ही अमेरिकी F-35 की रडार वेव्स ने su35 को ट्रैक करना शुरू किया तो इस किबिनी इलेक्ट्रॉनिक काउंटरमेजर सिस्टम ने उन रडार वेव्स को डिस्टॉर्ट करके F-35 को su35 की सही लोकेशन को रिकॉर्ड करने से रोक दिया। इसके बाद रशियन su35 jets ने अपना रूट चेंज कर लिया और कॉन्फ्लिक्ट जोन से बाहर निकल गए। दोस्तों, अमेरिकी कोएलिशन फोर्सेज और रशिया के बीच 2019 से ही एक एग्रीमेंट है कि सीरिया में एक दूसरे के जेट्स को ट्रैक करके रडार लॉक करने की कोशिश नहीं करेंगे। दोस्तों, सिर्फ इतने पर ही बात समाप्त हो जाती तब भी ठीक था, लेकिन इसके दो दिन बाद ही दो अमेरिकी F-35 jets दो रशियन su35 jets के बेहद पास पहुंच गए। रशियन अथॉरिटीज ने इसे डिस्क्राइब करते हुए कमेंट किया, two F thirty five buzzing dangerously close. Russian su35 अमेरिकी F-35 के मुकाबले कहीं ज्यादा मैन्यूवरिंग है और एक गलत मैन्यूवर भी F-35 व su35 के बीच कोल्यूजन का कारण बन सकता था। लेकिन रशियन su35 jets ने इस कोल्यूजन को अवॉइड करने के लिए अपना रूट चेंज करना ही सही समझा। दोस्तों, अमेरिका का मोस्ट एडवांस्ड फिफ्थ जनरेशन का स्टेल्थी F-35 jet Mach 1.6 की स्पीड से उड़ सकता है और यह इंटरनल फ्यूल पर ही 2800 किलोमीटर दूर तक जा सकता है।
यह रशियन su35 jet जितना तेज तो नहीं उड़ सकता है, लेकिन इसकी स्टेल्थ बेहतरीन है और यह पैसिवली यानी अपनी लोकेशन को रिवील किए बिना भी अपने सेंसर्स और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम की सहायता से अपने टारगेट को ट्रैक कर सकता है। अगर फिर भी F-35 अपने AESA radar की सहायता से ही रशियन su35 को ट्रैक कर रहा था, तो इसका सीधा सा मैसेज ये था कि America Russia को यह संदेश देना चाहता है कि अब अगर उनके ड्रोन्स या जासूसी जेट को निशाना बनाया गया तो टक्कर लेने के लिए उनका सबसे एडवांस्ड स्टेल्थी जेट भी इस एरिया में मौजूद है। वहीं दूसरी तरफ रशियन su35 jets की बात करें तो यह फ्लैंकर सीरीज का सबसे एडवांस्ड और रिफाइंड फाइटर जेट माना जाता है। यह मैक 2.25 यानी लगभग 2500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है, जो F-35 की मैक 1.6 की स्पीड से कहीं ज्यादा है। इसकी सिर्फ इंटरनल फ्यूल पर ही रेंज 3600 किलोमीटर तक है। इसमें इरबिस ई रडार लगाया गया है जो 400 किलोमीटर दूर से ही दुश्मन के फाइटर जेट्स को ट्रैक कर लेता है। हालांकि इस बार इसका जो एनकाउंटर F-35 के साथ हुआ है उसमें यह रिपोर्ट नहीं दी गई है कि su35 ने कितनी दूर से अमेरिकी F-35 को ट्रैक कर लिया था। दोस्तों, इन्हीं एंगेजमेंट्स में su34 भी शामिल था, जो एक फाइटर जेट के साथ साथ बॉम्बर जेट का रोल भी निभाता है। यह किसी फाइटर जेट की तरह तेज स्पीड से उड़ सकता है, जबरदस्त मैन्यूवर्स कर सकता है और किसी बॉम्बर एयरक्राफ्ट की तरह 14,000 किलोग्राम के टोटल वेट की काफी सारी मिसाइल्स को भी कैरी कर सकता है। इसमें दो pilots side by side configuration में बैठते हैं। दोस्तों, अमेरिकी F-35 jets के द्वारा su35 की रडार ट्रैकिंग का अगला स्टेप BVR missiles launch भी हो सकता था, लेकिन America फिलहाल ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहेगा जिससे America और Russia के बीच हालात बिगड़कर एक बड़ी लड़ाई का रूप ले लें। इससे पहले की बात करें तो Russia कई बार इस तरह के एग्रेसिव बिहेवियर को दिखा चुका है। 17 जुलाई को रशियन su35 America के निगरानी व जासूसी जेट mc12 के बेहद नजदीक पहुंचकर उसे अपने जेट की थ्रस्ट से पैदा हो रहे एयर टर्बुलेंस को झेलने के लिए मजबूर करके परेशान कर रहे थे। तब भी America ने कहा था कि इससे सिग्निफिकेंट एस्केलेशन हो सकता है, यानी बात हद से ज्यादा बिगड़ सकती है। इससे पहले भी इसी सीरिया के एयर स्पेस में रशियन जेट्स ने अमेरिकी mq9 drone के ऊपर बेहद गर्म फ्लेयर्स भी लॉन्च किए थे और इसके प्रोपेलर को डैमेज कर दिया था। दोस्तों, कोएलिशन फोर्सेस के रूप में America ने पहले a10 thunderbolt और mq9 drone को सीरिया में तैनात किया था। बाद में f-16 भी भेजे गए, फिर मित्र देशों की सहायता से राफेल और यूरोफाइटर टाइफून भी वहां पर तैनात किए गए। उसके बाद अब F-35 और F-22 Raptor जैसे फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थी जेट भी तैनात कर दिए गए हैं। लेकिन इतनी तरह के फाइटर जेट्स के आ जाने पर भी रशियन फाइटर जेट्स पर इनका कुछ खास दबाव पड़ता हुआ महसूस नहीं हो रहा है। कुछ ही दिन पहले यानी सेकेंड अप्रैल 2023 के दिन रशियन su35 ने अमेरिकी कोएलिशन फोर्स के एक f16 को भी डेंजरसली इंटरसेप्ट करके परेशान किया था। रशियन su35 jet इस f16 जेट को डॉग फाइट के लिए उकसा रहा था। F-16 वैसे तो एक बेहतरीन फाइटर जेट है, लेकिन यह दो इंजन वाले हैवीवेट कैटेगरी के सुपर मैन्यूवरिंग su35 के सामने कमजोर साबित हो जाता है। अप्रैल के ही महीने में एक रशियन जेट अमेरिकी एयरक्राफ्ट के बेहद नजदीक आ गया था। उनके अनुसार यह इंटरनेशनल प्रोटोकॉल के खिलाफ था, लेकिन साफ तौर पर दिख रहा था कि रशिया यह सब अपना दबदबा दिखाने के लिए कर रहा है। 18 अप्रैल में दोबारा से एक su35 ने f-16 को इंटरसेप्ट किया था, तब भी अमेरिका ने इस घटना को अनसेफ और अनप्रोफेशनल कहा था। दोस्तों, जिस तरह के aggressive manoeuvres Russian fighter jets के पायलट्स दिखा रहे हैं, उससे लगता है जैसे वे जानबूझकर डॉग फाइट के लिए अमेरिकी कोएलिशन फोर्सेस के फाइटर जेट्स को उकसा रहे हैं। एक टॉप के अमेरिकी कमांडर का कहना है कि ऐसा नहीं लगता है कि वे अमेरिकी जेट को मिसाइल से अटैक करके डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा जरूर लगता है कि रशियन पायलट्स उकसावे की कार्रवाई करके एक इंटरनेशनल इशू बनने लायक इंसिडेंट यानी बेहद सीरियस घटना को करने की पहल कर रहे हैं। अमेरिकी अधिकारी आरोप लगा रहे हैं कि बार-बार Russian ground attack jets missiles के साथ उनके मिलिट्री बेसिस के ऊपर चक्कर लगा रहे हैं, जो कि 2019 में किए गए एक एग्रीमेंट के प्रोटोकॉल के खिलाफ है। इस प्रोटोकॉल के अंतर्गत दोनों देशों के जेट्स को कई किलोमीटर दूर ही रहना होगा और यह भी एग्रीमेंट है कि एक दूसरे के डिफाइंड एयर स्पेस में नहीं घुसेंगे। इसी तरह के एग्रेसिव बिहेवियर की बात करें तो इससे पहले मार्च के महीने में रशिया ने आरोप लगाया था कि अमेरिकी ड्रोन्स और जेट्स उनके डिफाइंड एयर स्पेस की वॉयलेशन कर रहे हैं। रशिया ने इन्हीं वॉयलेशन की घटनाओं पर अपना गुस्सा दिखाते हुए मार्च में ब्लैक सी के ऊपर एक mq9 drone को डिस्ट्रॉय कर दिया था। इस ड्रोन को गिराने वाले su27 fighter jets के पायलट्स को रशिया में इनाम देकर सम्मानित किया गया था। बताया जा रहा है कि इसी वजह से रशियन पायलट्स ज्यादा एग्रेसिव बिहेवियर दिखा रहे हैं। वैसे दोस्तों, एक बात जो सोचने पर मजबूर करती है वो ये कि अमेरिका अक्सर रशिया के द्वारा दिखाई जा रही अग्रेशन को साबित करने के लिए फोटोग्राफ्स और वीडियो जारी करता रहता है, लेकिन रशिया की तरफ से उनके क्लेम्स को सही साबित करने के लिए ऐसे सबूत जारी नहीं किए जाते हैं। दोस्तों, आपकी राय में क्या रशिया इस समय इतना ताकतवर बचा है कि वह अमेरिकी ग्रुप वाले देशों को सीधी टक्कर दे सके? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।